Hello everyone, welcome back to sweet simple life. कैसे हो आप सब? सो लाइफ अपडेट, हेल्थ अपडेट का काफ़ी बेहतर है। एक्चुअली आज मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ ना, वो तो एक हफ्ता हो गया। सो अभी आ, वैसे वीकनेस है, जैसे कहते हैं ना, इतनी एनर्जी जो आनी चाहिए बॉडी में वो नहीं आ रही है अभी। और गला भी अभी टाइट टाइट लग रहा है, इतना जैसे पूरा खुल गया वैसा भी नहीं, लेकिन इतनी ख़राब भी नहीं है। और यहाँ मैं आपको घर बता रही हूँ, आप देख सकते हो क्या हालत हो रखी है मेरे घर की। घर नहीं हो गया, वेयर हाउस हो गया। और जब इस तरह की हालत होती है ना, मुझे और भी एनजाइटी फील होती है और भी बीमारों वाली हालत हो जाती है अभी। और मैं तो हालांकि थोड़ी बहुत ठीक हो गई, लेकिन मौसमी मैंने आपको बताया वो सो रही, उसको फिर बुखार हो गया था, हस्बैंड को फिर हो गया था। लेकिन गुड थिंग हुआ कि वन बाय वन हुआ। मैं जब हुई मैं बीमार तो दोनों ठीक थे, तो दोनों ने सब कुछ हैंडल कर लिया। यहाँ पे मौसमी ने सुबह जीरा वाला पानी बना लिया था, उन लोग का ब्रेकफास्ट कर लिया था और ग्रिट्स भी बना ली थी। दोनों ने ब्रेकफास्ट करके फिर सो गए थे उन लोग। और मैं यहाँ अब उतरी हूँ नीचे, अराउंड I don't know कितने बजे होंगे, मुझे कोई आइडिया नहीं है, लेकिन <clears throat> यहाँ आई मैं, राजगरा बाजरा निकाला थोड़ा सा, मैंने सोचा कढ़ी पी बना दूँ। मौसमी चाय भी लेके आई थी ऊपर, लेकिन मुझसे पी नहीं गई, सो उसने यहीं रख दी। <clears throat> Sorry, नीचे ला के मैंने इतनी ही पी चाय। सोच के देखो कि जो इंसान को चाय चाहिए वो चाय भी ना पी सके इस समय, वो कैसी हालत होगी। और यहाँ मैं आंवला निकाल रही हूँ, ये ड्राई किया हुआ है, इंडिया से लेके आई थी और बिना सॉल्ट का है ये। मैं वहाँ से इस तरह के घर पे ही सुखवा के लेके आती हूँ बिना सॉल्ट वाला। अभी क्या हो रहा है ना कि मुंह एकदम से टेस्ट जैसे सब कुछ आ रहा है, वैसा नहीं है कि corona की वजह से टेस्ट चला गया, लेकिन कुछ अच्छा नहीं लग रहा है तो मुंह में डाल देती हूँ बस। यहाँ मैं अपने लिए ग्रिट्स गर्म कर रही हूँ, ग्रिट्स खा लूँगी। अच्छा, अब यहाँ काम करते करते आप लोगों से बात कर रही हूँ। अभी तक मैंने corona की दवाई नहीं ली थी, ये सेकंड मॉर्निंग है जब मैं हॉस्पिटल से आई, आईवी वगैरह लगाई, उससे ही थोड़ा सा बेहतर फील कर रही थी। सो मैं उतरी सुबह थोड़ा सा फ्रेशन अप होके, और फिर सारा घर देख के और भी मैं थोड़ी सा ढीली हो जाती हूँ। पता नहीं कि इस हालत में हो ही जाते हैं इस तरह के घर, और स्पेशली जब शादी में आ शादी से आ रहे हैं उससे पहले जाने की सारी तैयारी, तो घर वैसे भी बिखरा था, गाड़ी वगैरह ली, सो गाड़ी का जो भी सामान था वो निकाला था। और यहाँ पे मैं आपको हाथ में बता रही हूँ, आईवी मेरे हाथ में बहुत ही हार्डली उन लोगों को वेन मिलता है। सो ये देखिए कितने ब्रूसेस हो गए और ये आराम से दो तीन हफ्ते रहेंगे मेरे हाथ में।
सो, हाँ, दवाई डॉक्टर ने corona की प्रिस्क्राइब की इमरजेंसी में, जहाँ मैं गई थी वहाँ पे जो भी डॉक्टर होते हैं वो हमारी कंडीशन देख के दवाई प्रिस्क्राइब कर देते हैं। और स्पेशली corona की अभी जो एक ही दवाई है, लेकिन हमें उन्हें मेंशन करना होता है। यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, जो भी हमारे जैसे kidney transplant है, कुछ भी प्रॉब्लम हुई है, कोई भी दवाई आप ले रहे हो, डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब कर रहे हैं, whatever is the reason, make sure वो आप उनको कंफर्म करें कि आपकी कंडीशन ये वाली है। सो क्या उस कंडीशन में जैसे कि kidney transplant patient की जो इम्यून सप्रेसिव midicine है उसके साथ ये दवाइयाँ ले सकते हैं हम, ये पहला क्वेश्चन आपका होना चाहिए उन डॉक्टरों से। और वो लोग फिर रिव्यू करेंगे अथवा तो ऑलरेडी वो आपको रिव्यू करके ही midicine देंगे, लेकिन आपको ये कंफर्म करना ही करना है इस सिचुएशन में। सो मैंने भी किया और हर बार मैं करती हूँ। सो उन्होंने कहा कि हाँ, हमने कंफर्म कर लिया है, ये midicine आप ले सकते हो। लेकिन मेरी एक आदत पहले से रही है कि मैं दो तीन बार कंफर्मेशन दो तीन जगहों से करती हूँ। फिर मैंने वेट किया, हम लोग बारह साढ़े बारह बारह बजे हम लोग रात को घर को आए थे। मौसमी ने, हस्बैंड ने, दोनों ने कहा कि इतनी प्रॉब्लम हो रही है तो एक बार दवाई स्टार्ट कर दे। मैंने बोला नहीं, दवाई तो मैं नहीं लूँगी अभी, जब तक मुझे फुल्ली मैं सेटिस्फेक्शन ना हो जाऊँ। मैंने दूसरे दिन फिर डॉक्टर को, मेरे लोकल यहाँ के जो Nephrology हैं, उन्हों उनको मैंने फ़ोन किया। और आप यहाँ देख सकते हो मैं थोड़ा काम कर रही हूँ ना, फिर बैठ जाती हूँ, थोड़ी सी थकान जैसे मैंने कहा हो रही है अभी। और खाना भी ना अभी कुछ ऐसा सच बन नहीं रहा है, जो भी जिसका दिल कर रहा है, बस आज रोटी और मेरे पास वो आम रस का कैन पड़ा है वही मैं खोल दूँगी और वही हम लोग खा लेंगे आज, क्योंकि इतनी हिम्मत भी नहीं है बनाने की। हालांकि मौसमी की फ्रेंड है, वो दाल भात बाहर रख के गई, हम लोगों का डिनर हो गया था उसके बाद, लंच मीन्स उसने पहले ही इन्फॉर्म कर दिया था हमको कि मैं छोड़ने आ रही हूँ, लेकिन हम लोग अभी कुछ भी नहीं खा रहे हैं ना इस तरह का। एनीवे सो फिर मैंने आ, मेरे लोकल Nephrology को फ़ोन किया आ, दूसरे दिन और मैंने उनको पूछा कि इस तरह की midicine मुझे प्रिस्क्राइब की गई है इमरजेंसी में, सो क्या मैं ले सकती हूँ ये दवाई। तो उन उन्होंने भी मुझे यही कहा कि देखो मैं लोकल Nephrology हूँ आपका, so you better contact with your transplant centre. And already मैंने ट्रांसप्लांट ट्रांसप्लांट सेंटर को ना मैंने ईमेल सेंड कर दिया था। यहाँ uh, हम डॉक्टर से डायरेक्ट बात करना बहुत हार्ड होता है, नहीं नहीं कर पाते। लेकिन ये मेरी जो लोकल Nephrology है, I don't know किस तरह से मुझे हाथ में आ गई उस दिन, आ गया मीन्स जेंट्स है, और उनसे मेरी डायरेक्ट बात हो गई। नर्स से पहले बात होती है, नर्स वो ट्रांसफ़र करते हैं और उन्होंने लगा होगा कि उनको कि भी ये corona पेशेंट है और top of that kidney transplant है, तो उन्होंने कांटेक्ट करवा दिया। सो उन्होंने मुझे कहा कि नहीं शिल्पा, तुम ना पहले ट्रांसप्लांट सेंटर से कांटेक्ट कर लो before you take this medicine. So फिर मैंने ईमेल किया एमरी में, एमरी में ईमेल नहीं उठाया, पूरा दिन मेरा ऐसे, I mean कोई उसका रिप्लाई नहीं आया, मेरा पूरा दिन ऐसे ही चला गया।
फिर after five o'clock online doctors होते हैं वहाँ पे, Emory hospital such a big hospital जो यहाँ पे है उनको पता होगा, वहाँ भी कांटेक्ट करना तो बहुत बहुत ही हार्ड है। मैंने उन लोगों को कांटेक्ट किया, सो उन लोगों ने फ़ोन उठाया, उन्होंने कहा कि अच्छा आपका जो ट्रांसप्लांट किया है वो डॉक्टर को मैं आपका मैसेज फॉरवर्ड कर रहा हूँ, कर रही हूँ, whatever whomever is that I don't know. मैंने उसका भी वेट किया। फिर सेकंड मॉर्निंग को मुझे डॉक्टर की डायरेक्ट अपॉइंटमेंट मिल गई ऑन the phone, और उनके साथ अराउंड टेन ओ क्लॉक को मेरी अपॉइंटमेंट थी। <coughs> सॉरी, और मैंने उनसे सब कुछ डिस्कस किया। सो उन्होंने मुझे गाइड किया कि हाँ ये midicine तुम ले सकती हो, बट आप जो अभी इम्यून सप्रेसिव midicine जो मेरी साइक्लोस्पोरिन है वो आप सेवन डेज़ के लिए बंद कर दो, क्योंकि इससे जो ये midicine जब तक रहेगी तब तक आपका इम्यून जो बूस्ट हो जाएगा एकदम से, और उससे पहले क्योंकि इम्यून बूस्ट होगा तभी आप फाइट कर पाओगे कुछ भी रोग से। यहाँ पे मुझे ये डॉक्टर ने मुझे कहा था विटामिन सी है, विटामिन डी प्लस जिंक, ये भी आपको फाइट करेगा corona में, सो ये लेना है। ये मुझे लोकल Nephrology ने लिया था और ये भी मैंने कंफर्म किया मेरे ट्रांसप्लांट सेंटर डॉक्टर से। सो उन्होंने भी, उन्होंने भी कहा कि हाँ ये आप ले सकते हो, तो वो मैं भी ले लेती हूँ। काढ़ा वगैरह अभी नहीं ले रही हूँ क्योंकि फिर इतना इम्यून बूस्ट नहीं करना मुझे, काढ़ा नहीं ले रही हूँ, काढ़ा इन दोनों के लिए मैं बना देती हूँ। यहाँ सबके ऑक्सीजन लेवल भी चेक किए जा रहे हैं one by one. So anyway फिर डॉक्टर ने मुझे साइक्लोस्पोरिन लेना मना किया, सेवन डेज़ तक आप वो स्टॉप कर दो क्योंकि साइक्लोस्पोरिन का लेवल हाई हो जाता है इस midicine की वजह से। सो, देखिए मैं यही पॉइंट आपको बताना चा, चाहती हूँ, मेंशन करना चाहती हूँ कि कोई भी midicine ले रहे हो, इवन दो आप अपने लोकल Nephrology के पास जा रहे हो, लेकिन डबल कंफर्मेशन कीजिए आप अपने ट्रांसप्लांट सेंटर, क्योंकि वो उनके पास सारी हिस्ट्री आपकी पहले से रहती है, जब से आपकी ट्रांसप्लांट हुई है तब से आज तक की। जैसे मेरी 25 ईयर हो गई, सो 25 ईयर से मेरी वन सेंटर में उनके पास सारी हिस्ट्री शुरुआत से लेके अब तक की है। और यहाँ पर ना कंप्यूटराइज सब कुछ है, स्टार्टिंग से ही, जब से मेरी ट्रांसप्लांट हुई उससे पहले से भी है। कोई हमें पेपर वर्क कैरी नहीं करने होते हैं, कोई हमें मेमोराइज नहीं रखना पड़ता है कि हमारी क्या सिचुएशन। उनके पास अब हम जाते हैं, हमारा फ़ोन नंबर डाल दिया, हमारी सोशल सिक्योरिटी नंबर डाल दी, हमारा बर्थ डेट डाल दिया, उनके पास सारी हिस्ट्री हमारी होती है। सो वो सारा कुछ पुल करके हमें कंफर्म करते हैं। यहाँ पे जैसे मैंने कहा कि दाल भात वगैरह दे के गई थी बच्ची, लेकिन हम लोग ने खाया नहीं। और इन लोग का मैं काढ़ा बना रही हूँ, यही इलायची डाला है, लौंग डाला है, ब्लैक पेपर डाला है और अदरक डालूँगी यहाँ पे, हल्दी, पुदीना पाउडर डाल दिया है और गुड़, ये सारा कुछ डाल के इन दोनों को मैं काढ़ा बना रही हूँ। और काढ़ा मैं नहीं ले रही हूँ अभी, जैसे मैंने कहा ऑलरेडी मैं विटामिन सी वगैरह दी गई है, आपने देखा आगे ड्रिंक। सो वो तो मैं लेती हूँ, दवाई है। सो अभी सिर्फ़ और सिर्फ दवाई पे ही मैं ध्यान दे रही हूँ जो मुझे डॉक्टर ने कहा है। सो हाँ, मैं आपको यही बताना चाह रही हूँ कि कोई भी दवाई ले रहे हो, कुछ भी ले रहे हो, सो ये बहुत मेक श्योर करना है। कई बार मुझे कमेंट आते हैं कि ये चैनल आप बता रहा है कि आप ये खा लो तो ये हो सकता है, और मैं वही आंसर देती हूँ सबको कि हमारी जो इम्यून सप्रेसिव midicine है वो बहुत सारी चीज़ों में इंटरेक्ट करती है। वो आपको मिक्सचर करना है कि आप क्या लिख सकते हो क्या नहीं। किसी के भी बहकावे में मत आइए, किसी के भी कहने पे मत आइए। यहाँ तक कि डॉक्टर टू डॉक्टर भी कंफर्म करना बहुत ज़रूरी होता है। ये हमारा हक है, ये हमारा अधिकार है जानना पूछना। कई बार डॉक्टर्स गुस्सा भी हो जाते हैं कि हम डॉक्टर हैं, डेफिनेटली वो डॉक्टर हैं। हमारे लोकल जो Nephrology है, ऑब्वियस उनको, उन्होंने इतनी पढ़ाई की है, उनको सारा नॉलेज होता है, लेकिन फिर भी हमें भी हमारी बॉडी है, हमारी बॉडी पे भी हमें ध्यान देना है। हम उनकी क्वालिफिकेशन पे डाउट नहीं कर रहे हैं, कभी भी नहीं करना भी नहीं चाहिए, लेकिन सेकंड ओपिनियन लेने में कोई बुराई भी नहीं है उसमें। भले ही आप थोड़ी सी डांट खा लो उस समय, बेटर देन कि आप, आप आगे जाके अपनी हेल्थ ख़राब करो, उससे अच्छा है प्रेम से आराम से। ऐसा नहीं है हमें ओवर स्मार्ट होना है डॉक्टरों के सामने, उनसे रिक्वेस्ट कीजिए कि भाई ये सिचुएशन मेरी है, सो क्या मैं ये ले सकती हूँ या ले सकता हूँ, जस्ट, जस्ट फॉर हमारे मेंटल ऑफ the peace के लिए हम ये पूछ रहे हैं। सो आपको कोई मना भी नहीं करेगा, आराम से आंसर देंगे सब। यहाँ इन दोनों के लिए मैंने काढ़ा वो कर लिया था और मैं जैसे अपना ये विटामिन सी ले रही हूँ। और अभी ना भूख भी बहुत लग रही है corona की दवाई की वजह से। और corona की दवाई कौन सी मुझे दी है वो मैं यहाँ रिवील बिल्कुल भी नहीं करूँगी, क्योंकि वो मुझे सही नहीं लग रहा है। हालांकि शायद एक या दो midicine ही अभी बाहर आई है, वही सब जगह चल रही है। यहाँ पे ज्वार के पफ हैं, वो मैं थोड़े से भून के बस ऐसे ही खाऊंगी। जैसे मैंने कहा भूख बहुत ज़्यादा लग रही है अभी मेडिसिन्स की वजह से। सो हाँ, मैं यही इन्फॉर्मेशन आप लोगों को देना चाह रही थी कि मिक्सचर कीजिए, कुछ भी हो रहा है, छोटा सा छोटी भी प्रॉब्लम है, सो कोई भी डॉक्टर कोई भी प्रिस्क्राइब कर रहा है उसको आप डबल चेक करें अपने Nephrology से, मिक्सचर करें और अपने खुद से भी उसे थोड़ा सा टेस्ट ट्राई कीजिए कि भी ये सही है या नहीं है। सो बस इसी के साथ मैं इस video का एंड करती हूँ। चलिए फिर मिलते हैं, टेक।